मध्य प्रदेश वर्ग एक, दो, तीन शिक्षक भर्ती परीक्षा संबंधित बड़ी अपडेट। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, हम बात करेंगे आज के वीडियो में अतिथि शिक्षकों के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता ही चल गया होगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा उनके लिए बड़ी घोषणाएं दो सितंबर को कर दी गई है। उसी संदर्भ में कुछ चीज़ें आपसे बात करेंगे और भविष्य में क्या रणनीति होगी उन तमाम मुद्दों के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस को भी ऑन कर लें ताकि हर नोटिफिकेशन और अपडेट आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारी चीज़ें बताई गई हैं घोषणा में। जैसा कि मैं आपको यहाँ से बता सकता हूँ, आप देख सकते हैं बताया जा रहा है कि यहाँ से आप देख सकते हैं, थोड़ी सी जूम कर लेते हैं इसको। हाँ, तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो घोषणाएं करी गई थी उसमें क्या मेन बातें थी। तो भोपाल में आयोजित अतिथि शिक्षक पंचायत में मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान की बड़ी घोषणाएं। अब वो घोषणाएं क्या-क्या थी आपने इसके पहले देख भी लिया होगा। हम इसके आगे की भी बातें आपको बताएंगे, बट उसके पहले थोड़ा आप इसको समझें। अभी पीरियड के हिसाब से मानदेय मिलता है, अब महीने के हिसाब से मानदेय मिलेगा। अतिथि शिक्षकों का वर्तमान मानदेय बढ़ाकर वर्ग एक को नौ हज़ार के स्थान पर अठारह हज़ार मिलेंगे। अतिथि शिक्षक वर्ग दो को सात हज़ार के स्थान पर चौदह हज़ार और वर्ग तीन को पाँच हज़ार के बजाय दस हज़ार रुपये का मानदेय मिलेगा। एक बार अनुबंध हो गया तो पूरे साल चलेगा, यानी पूरा सत्र आपको आ, मिलता रहेगा। शिक्षकों की भर्ती में अतिथि शिक्षकों का आरक्षण पचास परसेंट किया जाएगा। गाइस यहाँ पे लिखा है किया जाएगा, तो अगली भर्ती से इसको अप्लाई कर देंगे और आप लोग निश्चिंत हो जाएं। जितने भी अतिथि शिक्षक हैं उनको अब आरक्षण पचास परसेंट दिया जाएगा नेक्स्ट भर्ती से। इसके बाद यहाँ से आप यह भी देख सकते हैं, अतिथि शिक्षकों को उच्च शिक्षा विभाग के अनुसार प्रतिवर्ष चार और अधिकतम बीस अंक प्रदान किए जाएंगे। यानी अगर आप इसी साल से आपने गेस्ट फैकल्टी के रूप में सेवाएं देना शुरू की है तो आपको हर साल चार अंक मिलते जाएंगे और अधिकतम आपको बीस अंक प्रदान किए जाएंगे। महीने की निश्चित तारीख को मानदेय मिल जाएगा और यह सुनिश्चित किया जाएगा कि आपका मानदेय पहुंच गया या नहीं पहुंच गया। तो ये एक बड़ी अपडेट है। और इसके अलावा आगे ये भी बताया गया कि गुरु जी की तरह एक योजना बनाएंगे जिसमें पात्रता परीक्षा, ध्यान रखेगा इस पात्रता परीक्षा सिर्फ आपसे ली जाएगी और उसको लेकर हम अतिथि शिक्षकों को नियमित करने की दिशा में आगे बढ़ सकेंगे। तो ये एक बड़ी अपडेट है गाइस, और उन तमाम अतिथि शिक्षकों के लिए राहत भरी और खुशखबरी बड़ी अपडेट है, जिसमें उनके भविष्य को सुधारते हुए या उनके भविष्य को ध्यान में रखते हुए इस प्रकार की घोषणाएं की जानी उचित थी। अब देखिए, चुनाव का माहौल है, सरकार कहीं से कहाँ तक जनता को या युवाओं को नाराज़ नहीं कर सकती, क्योंकि हमारा देश युवाओं का ही है और आप युवाओं को अपने अगेंस्ट करके पॉलिटिक्स में नहीं रह सकते। तो इसलिए इन्होंने ये अपडेट दी और सभी अतिथि शिक्षकों को मेरी तरफ से भी बधाइयाँ जिनको इस प्रकार की सुविधाएं प्रदान की जा रही हैं और भविष्य में आप नियमित भी हो जाएंगे, ऐसी इनकी घोषणा है। आप चलिए देखते हैं क्या होता है, क्योंकि राजनीति में कुछ भी चीज़ स्थायी नहीं होती है, लेकिन फिर भी आप सभी के लिए एक बार सभी को खुशखबरी और कॉन्ग्रेचुलेशन। और चलिए फिर मैं वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, छोटी सी अपडेट थी। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप उसको ज़रूर कमेंट बॉक्स पे राइट करें, मैं कोशिश करूँगा आपके क्वेश्चन का जवाब देने की। और चलिए फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। Till then take care and see you.